बारत और उस्ट्रेलिया के पीच वन्डे सीरीज सुरू होने में अब सिर्फ चार ही दिन रह गए हैं जैसे जैसे ये हाई वोल्ड सीरीज करीब आती जा रही है तोन टीमों के पीच बयान बाजी का दौर भी शुरू हो गया है टीम इंडिया के तेज गेंदबाज मौबबश शमी ने तो आस्ट्रेलियाई टीम को खुली चितावनी भी दे दी है मौबश शमी ने कहा कि अगर सीरीज के दौरान आस्ट्रेलियाई किलाडी ने स्लेजिंग की तो उन्हें टीम इंडिया का करारा जवाब देगी शमी ने एक न्यूज चैनल में खास बातचीत में कहा हम कंगारू टीम की स्लेजिंग के लिए बिल्कुल तयार है अगर वो जुबानी वार करेंगे तो उन्हें जवाब दिया जाएगा वो जैसे करेंगे उन पर वैसा ही पलट वार होगा औस्टेलियाई टीम स्लेजिंग के लिए मशूर है उसके खिलाडी जुबानी वार कर विरोधी टीम की खिलाडियों का ध्यान भटकाते हैं लेकिन टीम इंडिया इसके लिए तयार है शमी ने कहा स्लेजिंग किर्केट का हिस्सा है अगÎर विरोधी टीम बड़ी पार्टनर्शिप कर लेती है तो आप बले बाजों का ध्यान भटकाने के लिए स्लेजिंग करते हैं हम स्लेजिंग करते हैं लेकिन हम गलत भाशा का इस्तेमाल नहीं करते वैसे टीम इंडिया जुबानी जंग के लिए तो तैयार ह भी है चैंपिन ट्रॉफी में टीम इंडिया ने फाइनल तक जगा बनाई और उसके बाद वेस्ट इंडीज में वन्डे सीरीज जीती अभी पिछले दौरे पर टीम इंडिया ने श्री लंका दौरे का clean sweep कर दिया टीम इंडिया ने श्री लंका में खेले सभी 9 मैचों को जीत जिसमें तीन टेस्ट मैच पांच वंडे और एक टी टूइंटी मैच की जीत भी सामिल है ऐसी और भी दिल्चस्प कबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले